Hello friends, welcome back to my YouTube channel R R M classes. तो इस वीडियो में जूलॉजी के बहुविकल्पी प्रश्न करवाने जा रहे हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए वीडियो करते हैं शुरू। वायुमंडल की कार्बन डाइऑक्साइड आई है जीवों के श्वसन से। नेक्स्ट, स्वतः जनन के सिद्धांत का पूर्ण रूप से खंडन किया था, किसने किया था? पाश्चर ने। नेक्स्ट, आदि वायुमंडल अपघटनकारी था क्योंकि हाइड्रोजन परमाणु अधिक मात्रा में थे तथा बहुत क्रियाशील थे। नेक्स्ट, सर्वप्रथम कौन से विषाणु का अध्ययन किया गया था? तंबाकू मोज़ेक विषाणु। नेक्स्ट, जीवित व अजीवित के बीच की अवस्था है विषाणु। नेक्स्ट, निम्न में से किसमें एंजाइम नहीं पाए जाते? विषाणु में। नेक्स्ट, वातावरण से सारे सूक्ष्म जीवियों को मारने या नष्ट करने की प्रक्रिया को कहा जाता है पाश्चरीकरण। नेक्स्ट, वातावरण में ऑक्सीजन आई है पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण से। नेक्स्ट, चंद्रमा पर जीवन नहीं है क्योंकि वहाँ नहीं है जल। नेक्स्ट, वर्तमान पृथ्वी के वातावरण में निम्न में से कौन सा अधिक कार्बन युक्त यौगिक प्रारंभिक वातावरण की मीथेन को स्थानांतरित किया गया? हाइड्रोकार्बन। नेक्स्ट, निम्न में से किस जीव वैज्ञानिक ने जीवन की उत्पत्ति के संबंध में सबसे अधिक तर्कसंगत जैव रसायन मत का प्रतिपादन किया? ओपेरिन ने। नेक्स्ट, बिना केंद्रीय कला तथा माइटोकॉन्ड्रिया वाली कोशिका का उदाहरण है जीवाणु। किस विषाणु का सर्वप्रथम अजीवित क्रिस्टलों के रूप में संश्लेषण हुआ था? तंबाकू का मोज़ेक विषाणु। नेक्स्ट, टीएमवी का अनुवांशिक पदार्थ है आरएनए। नेक्स्ट, ओपेरिन के अनुसार सुकेंद्रीय कोशिका बनी है पूर्व केंद्रीय कोशिका से। नेक्स्ट, इस समय संभवतः पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति नहीं हो रही है जैसे कि आदि पृथ्वी पर हुई थी। इसका संभावित कारण है किसी भी मध्यवर्ती पदार्थ से मुक्त O2 क्रिया कर लेगी। नेक्स्ट, यदि वैसी ही कोशिका जैसे कि भूमंडल के जीवों में पाई जाती है ब्रह्मांड के ऐसे ग्रह पर पाई जाती है जहां ऑक्सीजन नहीं हो, तो बताइए इनमें से कौन सा कोशिकांग अनुपस्थित होगा? माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट, पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधित निहारिका परिकल्पना का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? इमानुएल कांट ने। नेक्स्ट, पृथ्वी पर जीवन के विद्यमान होने के लिए कौन सी प्रक्रिया आवश्यक है? पादपों द्वारा प्रकाश संश्लेषण आवश्यक है। नेक्स्ट, सल्फर जीवाणु है कीमो ऑटोट्रॉफ। नेक्स्ट, लखनऊ के पेलियोबॉटनी संस्थान में तीन दशमलव दो बिलियन वर्ष पुरानी चट्टानें हैं जिनमें जीवाश्म हैं साइनोबैक्टीरिया के। नेक्स्ट, यह किसने प्रतिपादित किया था कि जीवन पहले से उपस्थित जीवन से ही उत्पन्न होता है? यह प्रतिपादित किया था मेलपीगी ने। नेक्स्ट, मिलर ने पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति दर्शाने वाले अपने महत्वपूर्ण प्रयोग में एन एच थ्री तथा एच टू का प्रयोग किया था। इस प्रयोग में और भी क्या उपस्थित था?
जिसमें और उपस्थित था वाष्प तथा मीथेन। जीवन की उत्पत्ति हुई थी जल में। नेक्स्ट, ओरिजिन ऑफ लाइफ लिखी गई है ए आई ओपेरन द्वारा। नेक्स्ट, विषाणु का विशिष्ट लक्षण क्या है? प्रोटीन आवरण की उपस्थिति। नेक्स्ट, यूरे तथा मिलर ने प्रयोगशाला में पृथ्वी का आदि वातावरण तैयार करने का उन्नीस सौ तिरपन में प्रयोग किया। इस प्रयोग में कौन सी गैसें प्रयोग की गई थीं? तो इनमें प्रयोग गैसें अमोनिया, मीथेन, वाष्प, हाइड्रोजन। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कथन सही है? सबसे पुरानी ज्ञात मछलियों में सुरक्षा के लिए भारी बाह्य कवच था। जीवित जीवों के आवश्यक बिल्डिंग ब्लॉकों का प्रयोगशाला में निर्माण किया था। किसने किया था? मिलर तथा यूरे ने। नेक्स्ट, प्रथम प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव थे साइनोबैक्टीरिया। नेक्स्ट, अनेकों जटिल कार्बनिक यौगिकों जिसमें कुछ अमीनो अम्ल जैसे ग्लाइसिन, एलेनिन तथा एस्पार्टिक अम्ल सम्मिलित हैं का निर्माण हुआ था C H four, N H three तथा एच टू तथा जल वाष्प द्वारा। इसका तीसरा ऑप्शन सही है। नेक्स्ट, कोएसरवेट वृद्धि दर्शाते हैं वातावरण से अणु अवशोषित करके। वैज्ञानिकों ने सफलतापूर्वक निम्न में से किसका बिना एंजाइम के संश्लेषण दर्शाया है? इसका राइट ऑप्शन है तीन, अमीनो अम्ल तथा न्यूक्लियोटाइड्स के छोटे पॉलीमर्स का। नेक्स्ट नेक्स्ट पृथ्वी पर सबसे पहले प्रकट होने वाले जीव के रूप में थे विषाणु। इसका राइट ऑप्शन है दो। नेक्स्ट, मिलर तथा यूरे का सिमुलेशन प्रयोग तथा दूसरे वैज्ञानिकों द्वारा किए गए ऐसे ही दूसरे प्रयोग सपोर्ट करते हैं। इसका राइट ऑप्शन है तीन, पृथ्वी पर जीवन का बायोकेमिकल संश्लेषण। नेक्स्ट, ऑपेरन तथा हेल्डन की थ्योरी बताती है कि जटिल कार्बनिक अणुओं का निर्माण आदि समुद्र के जल में अनेकों रासायनिक क्रियाओं की श्रृंखला द्वारा हुआ था। नंबर दो, आदि पृथ्वी के वातावरण में ऊष्मा, कॉस्मिक रे तथा बिजली चमकने के द्वारा प्रचुर मात्रा में ऊर्जा उपस्थित थी। नंबर तीन, आदि पृथ्वी के वातावरण में संभावना यह है कि स्वतंत्र O2 उचित मात्रा में उपस्थित नहीं थी। उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है चार, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट, यह विचार की जीवन की उत्पत्ति आदि पृथ्वी के वातावरण में हुई होगी, यद्यपि आज की परिस्थितियों में यह संभव नहीं है, सबसे पहले प्रतिपादित किया था किसने? चार्ल्स डार्विन ने। ऑपेरन के मत के अनुसार सुकेंद्रीय कोशिका की उत्पत्ति हुई है। इसका राइट ऑप्शन है दो, पूर्व केंद्रीय कोशिका में ही विकास होकर यह सुकेंद्रीय कोशिका में परिवर्तित हो गई है। नेक्स्ट, वर्तमान में जीवन अकार्बनिक पदार्थों से पैदा नहीं हो सकता क्योंकि वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट, जंतुओं के शरीर तरल में लवणों यानी सोडियम क्लोराइड एवं अन्य की उपस्थिति से पता चलता है कि जीवन की शुरुआत हुई होगी आदि सागर में। नेक्स्ट, जीवन की उत्पत्ति के समय प्रारंभिक वातावरण में निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र रूप में शायद अनुपस्थित था?
ऑक्सीजन। नेक्स्ट, कार्बनिक यौगिक जीवन के आधार थे, इसे सिद्ध करने का प्रयोग किसने किया था? तो इसका राइट ऑप्शन है दो, स्टैनली मिलर एवं हेरोल्ड सी यूरे ने। इससे आगे के क्वेश्चन हम आपको अगले भाग में देंगे। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.